नमस्कार सभी साथियों को। केंद्रीय विद्यालय संगठन जो स्कूली शिक्षा के अंदर भारत की सबसे बड़ी चेन है, उसमें कक्षा फर्स्ट और कक्षा सेकंड ऑनवर्ड्स सभी कक्षाओं के लिए प्रवेश की समय सारणी सत्तर दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए जारी हो चुकी है। जो भी अभिभावक पेरेंट्स अपने बच्चों का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय में करवाना चाहते हैं, वो इन इम्पोर्टेंट डेट पर अपने विद्यालय, अपने बच्चे का एडमिशन कंसर्न विद्यालय के अंदर ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम से करवा सकते हैं। जो इम्पोर्टेंट बातें आपको ध्यान में रखनी है वो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। साथियों, जो प्रवेश के लिए विज्ञापन है वो आपको उस विद्यालय की वेबसाइट या केंद्रीय विद्यालय संगठन पर ट्वेंटी फिफ्थ मार्च 2023 से उपलब्ध रहेगा। कक्षा फर्स्ट के लिए ऑनलाइन माध्यम से पंजीकरण होगा, उसकी स्टार्टिंग डेट होगी ट्वेंटी सेवन्थ मार्च 2023 से और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कक्षा फर्स्ट के लिए उसकी लास्ट डेट होगी वो ट्वेंटी सेवनटीन अप्रैल 2023 होगी। साथियों, कक्षा फर्स्ट में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के प्रक्रिया है वो आप किसी भी ई मित्र के माध्यम से, आप खुद भी अपने लैपटॉप, कंप्यूटर या एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन से कर सकते हैं। जो इम्पोर्टेंट बातें आपको कक्षा फर्स्ट के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए ध्यान में रखनी होगी वो है, सबसे पहले आपको बच्चे का एज ग्रुप देखना है। कक्षा फर्स्ट में एडमिशन के लिए बच्चे की एज सिक्स ईयर से लेके एट ईयर्स के बीच में होनी चाहिए। जिस बच्चे ने थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक सिक्स इयर्स कंप्लीट कर लिए हैं वो बच्चा कक्षा फर्स्ट में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए एडमिशन के लिए एलिजिबल होगा। इसके अलावा आपको बच्चे का डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, बच्चे की category S C, S T, O B C, उसके लिए आप बच्चे का सर्टिफिकेट है वो आपको अपलोड करना होगा। इसके अलावा एक बच्चे का पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है वो भी आपको अपलोड करना होगा। इसके अलावा साथियों, जब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की कंप्लीट हो जाएगा उसके अलावा उसके बाद में जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, जितने भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हुए हैं उन सबकी विद्यालय स्तर पर स्क्रूटनी होगी। उसमें किसी ने इंफॉर्मेशन गलत भरी है, इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन दी है तो उनको रिजेक्ट किया जाएगा। उसके बाद में ऑनलाइन माध्यम से ही, सिस्टम से ऑनलाइन माध्यम से ही उसकी सूची जारी की जाएगी, लिस्ट जारी की जाएगी। जो लिस्ट है वो फर्स्ट लिस्ट आपको 20 अप्रैल 2023 को विद्यालय की वेबसाइट, विद्यालय के नोटिस बोर्ड के ऊपर मिलेगी। इसके अलावा साथियों, ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल से आप विद्यालय की वेबसाइट पर अपने बच्चे का नाम एडमिशन सूची के अंदर देख सकते हैं। यदि आपके बच्चे का नाम एडमिशन सूची सूची में है तो आप जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने online registration में अपलोड किए हैं वो सभी ऑफलाइन माध्यम से स्कूल में वेरीफाई करवाने होंगे। उसके बाद में जिन पेरेंट्स के बच्चे का नाम वेटिंग लिस्ट में है उसकी सेकंड लिस्ट जारी होगी, वो 28 अप्रैल को जारी होगी। उसके अलावा ये फिर भी कोई बच्चा एडमिशन नहीं लेता है, सीट वेकेंट रहती है, तो उसकी लिस्ट जारी होगी फोर्थ मई 2023 को। साथियों, इसके अलावा कक्षा सेकंड और ऊपर की कक्षाओं के लिए पंजीकरण होगा, वो ऑफलाइन मोड से जिस विद्यालय में आप अपने बच्चे का एडमिशन करवाना चाहते हैं उस विद्यालय में आपको फिजिकल रूप से उपस्थित होकर करवाना होगा। कक्षा सेकंड और ऊपर की कक्षाओं में पंजीकरण के लिए जो ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने की डेट है वो थर्ड अप्रैल से 12 अप्रैल 2023 होगी। अब कक्षा सेकंड और ऊपर की कक्षाओं में एडमिशन के लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म वो विद्यालय तभी प्रोवाइड करवाएगा जब वहाँ पे उस कक, जिस कक्षा में आप अपने बच्चे का एडमिशन करवाना चाहते हैं उस कक्षा में वैकेंसी उपलब्ध है। यदि वैकेंसी नहीं है तो आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म नहीं दिया जाएगा। तो जिस भी कक्षा में अब वैकेंसी है वो आपको उस विद्यालय के अंदर विजिट करके वहाँ के नोटिस बोर्ड या एडमिशन इंचार्ज से आपको पता करना होगा और जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने होंगे वो भी एडमिशन इंचार्ज ही आपको पूरी इंफॉर्मेशन देगा। कक्षा द्वितीय और आगे कक्षाओं में यदि आपने एप्लीकेशन फॉर्म ऑफलाइन मोड से जमा करवाया है तो उसकी सूची जारी करने की तिथि होगी 17 अप्रैल 2023 को। उसके लिए आप विद्यालय को विजिट कर सकते हैं, अदरवाइज विद्यालय की वेबसाइट के विजिट करके भी आप अपने बच्चे का नाम लिस्ट में देख सकते हैं। लिस्ट में नाम आने के उपरांत आपको 18 अप्रैल से लेके 29 अप्रैल तक, 18 अप्रैल से 29 अप्रैल के बीच में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और जो भी रिमेनिंग प्रक्रिया है वो विद्यालय के अंदर कंप्लीट करनी होगी। कक्षा फर्स्ट में ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के लिए जो online registration है वो कहाँ करना है उसकी डिटेल, उसकी वेबसाइट मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा। online registration कक्षा फर्स्ट के लिए जो कि ट्वेंटी सेवन्थ मार्च से स्टार्ट हो रहा है वो K V S online admission dot K V S dot G O V dot in and Android mobile phone दोनों के माध्यम से आप कर सकते हैं।
साथियों, सेकंड पॉइंट है minimum age for the class first will be six year. मैंने पहले भी बताया है, कक्षा फर्स्ट के लिए online registration करते वक्त आपको सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो आपके बच्चे की एज ग्रुप। यदि आपके बच्चे की एज सिक्स ईयर से एट ईयर के बीच में है तो आपका बच्चा कक्षा फर्स्ट के लिए एलिजिबल है। इसके अलावा आप एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के अंदर ऐप डाउनलोड करने के लिए इस वेबसाइट को विजिट करके डाउनलोड कर सकते हैं। पॉइंट नंबर फोर, कक्षा सेकंड और ऊपर की कक्षाओं में रजिस्ट्रेशन के लिए आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया, तीन अप्रैल से बारह अप्रैल तक डेट रहेगी। आपको ऑनलाइन ऑफलाइन तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करना होगा। उसके लिए आपको विद्यालय के अंदर ऑफलाइन मोड्स पर application form admission in charge और प्रिंसिपल के थ्रू प्रोवाइड करवाया जाएगा। साथियों, <clears throat> इसके अलावा कक्षा सेकंड और ऊपर की कक्षाओं में एडमिशन तभी आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा जब वहाँ पे वैकेंसी एग्जिस्ट है। यदि वैकेंसी नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। इसके अलावा आपने कोई भी पॉइंट नंबर सेवन है, admission will not be granted if wrong and misleading information in the application form is found at the time of scrutiny by the KV. यदि किसी पेरेंट से गलत इन्फॉर्मेशन ली है, भरी है या कोई गलत डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है तो स्क्रूटनी के टाइम पे केवी उसको रिजेक्ट कर सकता है। इसके अलावा कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको लेनी है तो उस कंसर्न विद्यालय के एडमिशन इंचार्ज और प्रिंसिपल से आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। उनके नंबर आपको विद्यालय की वेबसाइट पर उपलब्ध। साथियों, इसके अलावा जो एज ग्रुप का फैक्टर मैंने आपको बताया था, सेकंड कक्षा के लिए seven year but less than nine year, कक्षा थर्ड के लिए seven year but less than nine year, ये बच्चे का एज ग्रुप रहेगा। Thank you.